ध्यान इदरोदर कराती है ये जो 150 लोग हैं किसी ने अपने बाशन में पहले बोला ये सिरफ व्यक्ति नहीं है ये हिंदुस्तान की जनता की आवाज है हर MP लाकों वोट लेके आता है आपने सिरफ 150 लोगों का अपमान नहीं किया आपने हिंदुस्तान की 60% जनता का मूँ बंद किया है ये सच्चा ही है और आप सोचते हो कि आप हिंदुस्तान की जनता को डरा दोगे धमका दोगे आप अगनीवीर योजना लाए हिंदुस्तान के युवाओं के हाथ से आपने देश भक्ति की जो फीलिंग होती है वो आपने चीनी जब युवाओं कड़े हुए और कहते हैं हम अगनीवीर के नौकरी नहीं देंगे तो आप सोचते हो आप हिंदुस्तान के युवाओं को दरा सकते हो आप सोचते हो कि कि आप मीडिया को कंट्रोल कर सकते हो आप सोचते हो कि आप देश का पूरा का पूरा धन अधानी जी जैसे दो-तीन लोगों को देश सकते हो है आप हिंदुस्तान को नहीं समझें आ pouring and दिन पहले कि पार्लमन्ट हाउस में दो तीन युवा जम्प करके अंदर आ गए जम्प करते हुए हम सब ने देखा अंदर आए थोड़ा दुआ पहलाया BJP के सांसत सब भग लिए वो अलग बात है वो अलग बात है जो अपने आपको देश भक्त कहते है हवा निकल गई उनकी वो टीवी पे आपको नहीं दिखा वो हमें दिख रहा था पीछे से खेर सवाल ये सबसे पहला सबसे पहली बात अंदर कैसे आए सिक्यूरिटी ब्रीज की बात हुई सही है अंदर कैसे आए पार्लिमंट के अंदर वो गैस का सिलिंडर ले आए अगर गैस का सिलिंडर ला सकते थे तो कुछ और भी ला सकते थे दूसरा सवाल सिक्यूरिटी ब्रीच का सवाल तो है मगर दूसरा सवाल भी है उन्होंने ये प्रोटेस्ट क्यों करी उसका कारण क्या था बेरोजगारी देश में भयंकर बेरोजगारी इस देश का युवा आज रोजगार नहीं पा सकता है मैंने किसे से कहा जो सर्वे करते हैं मैंने किसे से कहा एक काम करो एक काम करो एक छोटा सा सर्वे करो किसी भी शहर में चले जाओ छोटा सा सर्वे करो पता लगाओ कि हमारे जो युवा हैं हिंदुस्तान के भीया ठहर जाओ हिंदुस्तान के जो युवा है ये जो आपने सेलफोन पकड़ रखे हैं इस पे दिन में कितना घंटा मतलब इंस्टाग्राम पे, फेस्बुक पे ट्विटर पे कितने घंटे रहते हैं मैंने ये सवाल पूछा और छोटी सी सर्वे करा दी कोई बड़ी सर्वे नहीं पर चेक करने के लिए महरान हो गया साड़े साथ घंटे जवाब मिला साड़े साथ घंटे ये वाँ फेस्बुक पे इंस्टाग्राम पे ट्विटर पे इमेल पे अपने फोन पर जैसे देखे यहाँ पे सारे के सारे लोग फोन लिए पकड़े हुए है देख रहे है साड़े साथ घंटे नरेंद्र मोधी जी की सरकार में हिंदुस्तान का युवा सेल्फोन पे वठा है क्यों क्यों क्यूंकि नरेंद्र मोधी जी ने उसको रोजगार नहीं दिया है रोजगार उससे छीन लिया है और उसको एक ही रास्ता दिया है सेल्फोन पर इंस्टाग्राम को मतलब देखते रो 24 गंटा देखते रो यह हिंदुस्तान की हालत सच्ची हालत इसलिए यह जो जुवा थे जिन्होंने सिक्यूरिटी प्रीच जरूर की वो भी आपकी गलती है इसलिए वो पार्लिमंट हाउस में कूद कर आए यह भावना हिंदुस्तान के हर युवा के दिल में है अब देखिए मीडिया में मीडिया में यह बात नहीं आई कि देश में बेरोजगारी है नहीं मीडिया ने देश में बेरोजगारी की बात नहीं की मीडिया क्या कहती है मीडिया कहती है कि पार्लिमंट के बाहर सांसद लोग बैठे थे वहाँ पे राहूल गांदी ने वीडियो ले लिया मतलब इन्हों ने ये नहीं कहा कि 150 सांसदों को बाहर कर दिया पार्लिमंट के बाहर खड़ा कर दिया ये सवाल मीडिया ने नहीं पूचा क्यूं किया कैसे किया अमिच शाज से सवाल पूचा कि भईया आप हो मिनिस्टर हो ये दो युवा जंप करके कैसे आ गए बेरोजगारी पे दो सवाल पूचे और 150 लोगों को उठा के बाहर कर दिया मीडिया ना बेरोजगारी की बात करती है ध्यान इदर उदर कराती है ये जो 150 लोग है किसी ने अपने भाशन में पहले बोला ये सिरफ व्यक्ति नहीं है ये हिंदुस्तान की जनता की आवाज है हर MP लाकों वोट लेके आता है आपने सिरफ 150 लोगों का अपमान नहीं किया आपने हिंदुस्तान की 60% जनता का मूँ बंद किया है ये सचाई है और आप सोचते हो की आप हिंदुस्तान की जनता को डरा दोगे धमका दोगे आप अगनिवीर योजना लाए लाए हिंदुस्तान के युवाओं के हाथ से आपने देश भक्ती की जो फीलिंग होती है वो आपने चीनी जब युवाओं खड़े हुए और कहते हैं हम अगनिवीर के खिलाफ हैं तो आपने विडियो कैमरे से उनके चेहरे देखे और उनको कह दिया कि भाईया अगर आपने अगनिवीर के बारे में कुछ बोला आपको हम सरकारी नौकरी नहीं देंगे तो आप सोचते हो आप हिंदुस्तान के युवाओं को डरा सकते हो आप सोचते हो कि आप मीडिया को कंट्रोल कर सकते हो आप सोचते हो कि आप देश का पूरा का पूरा धन अदानी ची जैसे दो-तीन लोगों को दे सकते हो आप हिंदुस्तान को नहीं समझे आप हिंदुस्तान के उवाओं को नहीं समझे हम सब ओपोजिशन के नेता ओपोजिशन के कार्यकरता एक साथ खढ़े हैं اور आप बाद समझे ये लड़ाई नफरत और मोहबत के बीच में लड़ाई है जैसे मैंने कहा नफरत के बाजार में हम मोहबत की दुकान कोल रहे हैं जितनी आप नफरत फैलाओगे जितना आप लोगों को धमकाओगे डराओगे उतना इंडिया अलायंस मोहबत फैलाएगा भाई चारा फैलाएगा एकता और इज़त फैलाएगा आप सब यहां आए सब पार्टी के कारे करता है एक साथ मिलकर आए दिल से आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ नमस्कार जैहिन